राधे राधे दोस्तों कैसे आप सब उम्मिद करती हूँ गौशा बहुत ही अच्छ होंगे तो आज मैं आपको कुछ ऐसे टिप्स और ट्रिक्स बताऊंगी जो कि हमारे काम को बहुत बनाएगा और हमारे जो काम है बहुत ही जहट पठ हो जाएगा और जो हमारे पास कुछ ऐसे और्गनाइजर पड़े रहते हैं इस तरीके से देख लेजिए आप विमजिल का जो ड्रॉप होता है डिपबा इस तरीके से हम इसको फेक देते वेश्ट लेकिन इसका बहुत ही अच्छा सा हम इस्तेमाल कर सकते हैं अपने डेली यूज में वह भी किछन के काम से तो इस तरीके से देख लेजिए आप इस तरीके से लेजिए में जू खाने वाले एक और व्यच्छ रहतां तो उनकी लिए कंटेणर अब मुद्त हमारा नेक्ट टीफय है इस तरीके कि आपके का जो सोब बगएरा होता है और हम अच्छे अच्छे मार्केट से साबून-दानी लेकर आते हैं जो कि अक्सर क्या होता है कि हमारा जो साबून-दानी तो मैंने यह देखिए इस तरीके का हम लोग बहुत ही पैसा वेस्ट कर देते लिएए यह तो मैंने यह मतलब प नहीं है तो आप क्या करिए इसमें आपके पास कोई भी रीबन बगएरा हो या तो चाहे आप जो मिठाई बगएरे में जो रबर लगा के या फी रीबन जो होते नहीं प्लास्टिक के आप उसको भी इसमें यूज कर सकते हैं और अगर वो नहीं है तो आप कोई भी मोटा सा धागा वगता है इस तरीके से आप दोनों साइड से गाट लगा कर बांग दीजिए और इस तरीके से देखे हम अपने साबुन को यहाँ पर रख देंगे तो निकल रही है तो हमारी साबुन काफी से नीचे से बहुत भी बंदा सा लगता है और जब उसको हम लोग नहाने जाते तो बहुत अजीव से लगता है तो अब बढ़ते अपने नेश आईडिया की तरफ तो इस तरीके के जो ब्रस सब घर में तो रहते हैं और जो हम डेली तो ब्रस करते हैं उसमें क्या होता है कभी-कभी बहुत ही हमारा और जो ब्रस आजीव से smell करने लगता है, और जब smell करता है तो हमें उससे brush करने में मजा नहीं आता है, और हमारा mind fresh नहीं होता है, क्योंकि जब हम brush करते हैं, तो हमारा mind fresh रहना चाहिए, तो हम उसको clean करने के लिए क्या करेंगे इस तरीके का हम bowl में गरम पानी ले लेंगे और ज्या तक गरम ना हो medium में ही रहे और इसमें हम थोड़ा सा जो daily use नमक यूज होता है खाने वाला उसको हम एक चमच इसमें डाल देंगे और जो हमारे ये brush है इसको हम थोड़ी देर के ल आती है फ्रेंड्स वह बिल्कुल भी आएगी नहीं और इस तरीके से हमारे जो mouth में बैक्टीरिया चले जाते हैं और बारिस का सीजन तो ही आप जानते हैं तो इस तरीके से आप brush को हपते में एक बार तो जरूर इस तरीके से clean करिए हमारा brush जितने भी इसमें बैक्टीरिय जो होती है वह अक्सर इस तरीके से इसके उपर रख देती और जो कि काफी सारा साबून हमारा इसके जो brush के उपर है इसमें रह जाता है और काफी साबून भी बरबाद होता और हमारा brush भी मतलब खराब हो जाता उपर से जो कि निकलता भी नहीं और जल्दी साब भी नहीं ह हो जाएगा हमारा साबु भी सब्लांग और जो हमारा ब्रस भी अच्छे से वो पढ़ते हैं इस तरीके के जो छाते बगएरा होते हैं अभी तो जो की मानसून का समय चाल रहा है तो छाते तो सभी की घर में यूज होते हैं तो इसका कबर जब लंबे समय तक निकला रहता तो वह कहीं ने कहीं बच्चे इसको खुवा देते हैं या तो हम ही लोगों से ही व जो टीचर बगएरा होती है जो डेली उडूट मतलब आफिस बगएरा जाती है उनको भी छाता अपना कैरी करना पड़ता है तो उनको अपने पर्स में इस तरीके सुनका और उनको अम्रेला मतलब इधा उदरा मतलब मेस मतलब फाइला हुआ नहीं मिलेगा अब बढ़ते ह जो चार्जर हम जब भी मार्केट से जाते हैं फ्रेंट से नहीं लेकर आते हैं और कफी लंबे समय से यूज करते करते हैं इस तरीके से क्रेक हो जाता है तो जो कि हम क्या करेंगे इस तरीके का रीबन हम इसमें लगा देंगे आप कोई भी रीबन लगा सकते हैं पतला सा क् तो अगर हमारा charger साम सहाँ स्कार सकते हैं अगर इस के सेंफ नहीं करेंगे तो महिंग जागए यह न Originally K तक लोक जलते हैं तो इस ऐह को हमारे वरीजिनल फोन के चारजर अप उनको बचाने के लिए इस तरह को रीबन आप लगाने रखेंगे दोनों साड़ तो हमारा जो charger है वो अच्छी तरह से बचा रहेगा और इस तरीके से जो crack होता वो crack नहीं होगा अब बढ़ते हैं नेश्टर टिप की तरफ तो आपने देखा होगे जब इम कही साधी बिया में जाते तो इस तरीके कॉंप कैरी करके ही ले जाते हैं तो क्या होता कोई ना कर लिएस नंगी कर लिए तो कोई कोई क साथ में तो साधर के रहते हैं तो सांध में पूरी तरह से साफ हो जाएकंगा फिर उसके बाद हम याच्छे से तरह यूज कर सकते हैं तो ये प्रोसेस आप अपने घर में भी कर लीजी क्योंकि मांसून का टाइम है तो इस तोरीकल लोगा फरीज को सबका रिखा है तो उसमें नेल पॉलिस का कोई ना कोई बतलब उसमें वो लगा देती थी ताकि हमारा जो प्लेट वगएरा ये जल्दी से खोए ना तो उस तरीके से ये आईडिया अब आज मैं आपको बताती हूँ जब भी आपके भी अपना बरतन किसी क्या मतलब देते हैं तो जिससे कभ लिए बहुत ही पूराना है दोस्तों आपको भी कही न कहीं याद होगा कि मेरी मम्मी तो अभी भी गाउं में इस तरीके से प्लेट वगएरा जो होता है या थाली वगएर कोई भी वरतन होता है तो उसमें इस तरीके से निल पॉलिस वगएर वो चीन लगा देती हैं अगर खो जाता है तो तूरंट उनको मिल जाता है तो यह आइडिया आप जरूर कर सकते हैं अगर आप गाउ से बतलब रिलेटेड हैं तो आप नहीं पर भी जाके इस तरीके का हैक जरूर यूज करिएगा तो आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा अब बढ़ते हैं अपने नेस्ट आइडिया की तरफ इस तरीके का सभी के घर में डाइट जो लोग डाइट फोलो करते हैं तो इस तरीके का बॉक्स सभी के घर में आता ही है या तो जिनके घर में बच्चे रहते हैं चोकोस बगारा तो आता है अगर नहीं भी आता तो कोई भी इस तरीके का डेबा ले लिजे और अपने अकॉडिक इसको मीडियम साइज में कट कर लिजे तो इस तरीके साफ चोट छोट जो हमारे समान होते हैं इसमें आप अच्छे सा और रख सकते हैं और जिनके गर में छोटे बच्चे हैं तो कगी वगेर हमेशा खवाता ही तो इस तरीके साफ इसमें और्गनाईज करके रखिए फ्रेंड्स आपको कोई भी समान कभी गुम नहीं होगा तो आज के आईडिया में उम्मीद करती हूँ कि आपको बहुत ही पसंद आए होगा अगर पसंद आएगो तो में चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाएगा और कमेट सेक्सर में बताइएगा कि हमारे आज की जो आईडिया है आपको कितने पसंद आए तो चलिए मैं आपसे फ कर दो झाएगा ग्म!